बिस्मिल्यारामन रहीम, Assalamualaikum नाजरीन, कैसे हैं आप लोग, मीदिया आप सब अच्छे होंगे और खुशाल होंगे, मैं हो शिपानी, मैं हो कुनाल, वेलकम गाइस हमारे इस चैनल पर जिसका नाम है, Reaction वाला कपल, गाइस आज की वीडियो इस्लामिक यूट्यूब चैनल से है, और वीडियो का टॉपिक है, क्या घोडा, यानि की होर्स, खाना हलाल है, सवाल जवाब बै मुलाना मक्की अलहिजाजी, तो हलाकि मेरे को पता है, इसलाम में कहते हैं कि घोडा एक जंगी मशीन है, पहले तो कहत नहाने से, बट अगर कोई option ना बचे, तो फिर घोडा खाया जा सकता है, हाँ, वो भी तब, मतलब, अर्थरूल की कोई वीडियो की थी न, हमने, उसमें हमें पता चला था, न, नॉलिज होई थी, कि जब वो बहुत दूर दूर तक जाते थे, जंग लड़ने के लिए, तो पानी की जगा पे, पानी की जगा पे कुछ क्या था, कुछ, प्यास की जगा पे भी कोई चीज थी ऐसी, मतलब, और अगर खाने के लिए कुछ ना मिले, तब वो गोड़ा, अब मैं भी देखो, क्या बता हम सही हो, गलत हो, तो देखते हैं, मुलाना मक्की अल, हिजाजी सह की वीडियो, अगर पहली रकाद में हमने मसलन कुल वल्लावाद पड़ी, तो दूसी रकाद में भी वही पढ़ सकते हैं, पढ़ सकते हैं, हजूर बाग ने इहराम बागने से पहले बदन पर खुश्भू लगाई है, बीबी आश्या परमादी, हमने अपने हाथों से एक बच्चा लेके पाला है, वो उसकी जैदाद का वारे से नहीं हो गए, तो मुदबना है ना, हकीकी बेटा तो नहीं है, मुबाईल में कुरान पाग रक्स लिलाउड करके हाल रक सकते हैं, चाए हमाम जाएं, मुबाईल ले जा सकते हैं, हमारी एक बाई को तस फीसाद बिनाई है, हज फर्द है, हज का तालोग बिनाई से नहीं हंधे भी तो हज करते हैं, अगर सियत है तो अंदुस्ति है, किसी को साथ ले आए, उसको पकड़ कर लखे, कहते हैं जी के हिंदुस्तान में एक जबाद है जो घोड़े को हलाल कहते हैं, ठीक है, कोई ऐसे मसला न नहीं है, इमाम बुखारी रहमत लाए भी उसको हलाल फर्माते थे, इसलिए लितने बुखारी लोग हैं ना बुखारा कि यह सब खाते हैं, केकड़ा और जिंगा, केकड़ा तो नहीं हल्मत्ताँ जिंगा हलाल है, मैंने अजुर के नाम पे एक उमरा की है, ठीक है, कोई ब याप का कूदू. उस मेंभी तो तुम्हें मिलेगा न? मदिनेश एराम के बाद मिकात बादा ठकावट हो गई. गर्भी हो गई. पसी न निकला. होटल में नहाने के लिए. वाश्रुम गए. इहराम उतार गे. नहाने के बाद दो... कोई बाद नहाद ये तो जब इहराम नह उतार होगे तो नहाओगे कहते। अगर उतार दिया तो आपका उम्राव उसमें बदा हुआ था आधा तो भाग गया होगा। क्या जहलू मारी बात है। क्यों मुझे तंक करते होगा है। फिर कसम काई हुई है। फिर कहते हैं मगी दर नराज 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 नहाँ भादी। वही अल्लाग के बन्हें हमां में हर कोई जाते हैं चादर उतार रज़कल कमोड है। हमारे दिहाती लोग वीचारे कमोड यूज करना नहीं जाते। वो डर के मारे के बली दी नहों कपड़े को तो लटका देते हैं उपर कोई आदी नहीं कोई मसला नहीं। हमारे हम अदर सूज बच्चों को बुलाके कुरान खतम कराते हैं यह बेदर से। तुम खुद करो गारवाले पर बैट के पड़ो। उम्रे के नियत तुम आने दिल में की रहे हैं तल्बिया नहीं पड़ा कुछ पड़ा के नहीं पड़ा नहीं पड़ा फिर उम्रा नहीं होगा। हालत इहराम में नसवाद रखना डबल हराम है। मैं अपने वारत जो जिन्दा हैं एक लाग कल्मा पड़के वक्फ किया है उसका आजर मिलेगा हां मिलेगा। कुझे समझ वैसे नहीं आदी वक्फ किया है क्या माना स्टोर कर दिया है अपने स्टोर जाभी आप के पास है या वारत के पास है। मारत यह कह दो कि अल्ला उसका सवाब तुमारे वारत को दिया। तीन साल हो गए मेरी मंगनी को दौा करें कि शादी हो जाए तुम पैसे शादे कटे करो हो जाएगी। भूखे नंगे को काम देता है। बीस साल हो गए बच्चा नहीं हुआ बीवी को खामद ने कहा कि तुम किसी और मर्द के साथ रात गुजाब लो चुके मैं तो अलाद पैदा करने के काबल नहीं है। अब आलद को नफरत हो गई होनी चाहिए कैसा बिद्ध गहलत और द्यूस आदमी है जो भीवी को कहता है किसी और के बाद जाकर रात गुजाब तो इलाद करवाओ। आजकर तो इलाद अबी कोई मुश्किल नहीं है। जदीर मेडीकर सेंस में बिलकों इलाज होता है। सबसे बहतर जिकर जो है अफ़र जिकर लाइलाह इल्ए आल्लाह मुहम्द रसुल्लाह मेरी बेटी को हमल है अल्लाद सालिय अता फर्माएं। आपने मेरी बीवी के बिए दुआ की अल्थ आफ जया खेख दे। बाराल रसूल यही होता है कि मगल्ब की अजान के बाद दो रकात नपढ़ी जाएं तो अफ़सर है बादों माँ कहते हैं चुके यहाँ टाइम दिया जाता है अगर इसमें पढ़ ले तो मुस्तहब की हद तक लेकिन हन्फी मतलक में नपढ़ना अफ़सर है हमारे होटल की खिर्की से एरम की सफ़े नदर आती है चोटे बच्चे साथ खवातिम कमरे में बारा उनको भी चाहिए कि बाहर निकल के सफ़ें के पास आएं यह नहीं कि कमरें में बैठके पढ़ती रहें कमरे में तो वैसे टृलीवीयन लगा है लो तो साथ मक्का भी नदर आएगा इमां भी नदर आएगा अससाफे मी नदर आएगा तो पर टीवी को इमां बढ़ा लिया करो माशाओल्ला जहlogo नियत करोगए दें बियम नियत होगा कि खर्फी इमाम टीवी अल्लाह अकबर क्या अजीब लोग है ओ याद चंद दिन के लिए हो तुम्हें अब बसरे हो गया जी बच्चे हैं बच्चों भी तक्रीफ थी तो क्यों दिश्रीव ले आए हो ने ले आते बीवी को ने बच्चों को ले आए होजवरन को ले आओ देखा निया लोग दो दो तीन तीन बच्चे उठा के फेर रहे हैं तो वो कोशन आया था हलागि वो चोटा ता कोशन था पीच में स्टाटिंग में आया था कोशन मैं दिया था कि किसी ने पूछा कि इंडिया में कोई एक जगा है जहां पर गोडो को खाया जाता है और बुखारी के क्या रहे थे कि वो जो बुखारा से लोग आयते हैं जो बुखारा से लोग आयते हैं कि नंग के बुखारी लगता है वो लोग कहते हैं कि खाते हैं और आपको पता कि दिल्ली के जो मशूर जामा मस्जिद आना उसके जो इमाम है वो भी बुखारी है तो वो बुखारी का से रिलेडिट है बुखारा से उजबेकिस्तान या में भी आहां कहीं करके कोई बुखारा करके जगा है वहां से ये लोग आये थे तो ये इंके नांग तो उस जमाने बोला गया था कि जो ड़ता है तो काम चलाओ इससे जब जरोत हो तो फिर उसका उसका uda उसका तो आजकल जबाना चेंज हो गया लडने के तरीके चेंज हो गये तो कफी कुछ चेंज हो गया ऑजकल अज़ोड़े आज़ भी काम आते हैं वह रोरर्ल एरिया में का अते हैं गोडे गदे मला है पूरी एकी ये लगा लो खचर वचर ये तो बहुत काम आते हैं समान अब दाउन करने के लिए गदा अपनी वेड से डबल या ट्रिपल वो समान लेके जाता उपर बहुत बड़ी बात है और या कहीं आप ट्रैवल कर रहे हो तो भी आप गोड़ा पर करां कोची नों वेनिया मेंघ मेंद को घ्रफिवल ओड़ा से चार जाता मानति बड़क्राइब सुख़ींशाय खी जातनती हो और भोड़ायमे शादिया का को और जिएर पहले सब्सक्राइब सरी मेहंगा जानवर घ्रफ भोड़ा और इस पेर पैसे लगाना, अलम्पिक्स में एक करा से, झालम्पिक्स में एक टार है, एक होति है, एक रेस उती है जाकर आप पैसा दो, दो और आपका नमबर होते है, कोई नमबर लगता है, और वो रो घोडा जीचता है, तो आपको पैसा मिलता है, बच्पन में मैं गया हूँ दिली में रेस कोस करके जगा है बच्पन में स्कूल लाइफ में मैं गया हूँ और हमने लगा है भी हुए मैं तो मोवीज में ही देखा है उस चैन तो चलो समय यह थी कुछ नहीं था बच्पन क्या बंदा खड़ा रहता है सामने पूरा स्टैंड बना हुआ घोड़ा वहां से निकलता है तो जमीन हिलती है बाई जब इतने साथ आठ गोड़े भागते हैं जमीन हिलती है जोड़ थोड़ी ज़साब से वह भागते हैं तो आला कि जाइस नहीं आई है घोड़े की सवारी कर लो और घोड़े का खेल देख लो बट ऐसे पैसे वह से लगाना यह चीज गलत है यह चीज नहीं अनचीज है बागी और भी काफी लोगों ने मौलाना साफ से सवाल पूछे थे जो की काफी मला हमें तो नौलिज मिलि कर सकते हूँ अगर आपको वीडियो चा लगे तो लाइक कर सकते हो कॉमेंट कर सकते हो और शेयर कर सकते हो मैं आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए अलाफिस